लास्ट सीन में हमने देखा था कि बाइले दोंजिन जो है वो अपने सपने में होता है और अपनी लवर यूये से मिलता है, जो उसे समझा रही होती है कि मैं मर चुकी हूँ और इसीलिए तुम्हें मेरा पीछा छोड़ देना चाहिए और अपनी लाइफ स्टार्ट करना चाहिए। लेकिन बाइली दोंगजिन कहता है कि वो हमेशा उसका वेट करेगा और इंतजार करता रहेगा जब तक कि वो उसके पास वापस नहीं आ जाती। जिस पे यू ये कहती है कि अब टाइम आ चुका है कि तुम अपने ड्रीम से उठ जाओ, जिसके लिए बाइली दोंगजिन मना कर रहा होता है क्योंकि उसे पता है कि उसने जो ओबिलेंस बहुत ड्रिंक पी है उसके बाद उसे कुछ भी याद नहीं रहेगा, और इसीलिए यू ये जो है वो उसे खुद ही धक्का दे देती है उसके ड्रीम से। जिससे वो उठ जाता है और उससे कहता है कि आखिर वो ऐसा कैसे कर सकती है। उसे नहीं पता कि उसे कितना ज़्यादा रिग्रेट है और उस बोतल को देख के कह रहा होता है कि आखिर उसे सब कुछ क्यों याद है और आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। जिसके बाद तैंगलाई उसे आवाज़ देता है और तैंगलाई से वो बात करते हैं और उससे पूछते हैं कि आखिर वो यहाँ क्या कर रहा है, और तैंगलाई बताता है कि वो यहाँ पे रू ये और शाओसी को लेके आया था ताकि मुँह ये उसका इलाज कर सके, लेकिन वो तो जिस पे दोंगजिन समझ जाता है कि मुँह जो है वो उनका इलाज नहीं कर रहा बल्कि उसने उन्हें भी ट्रिक किया, और वो बताता है कि वो जब यहाँ पे आया था तो उसने उसे भी ट्रिक किया और ओवेलेंस बहुत ड्रिंक पिलाकर यहाँ पे बेहोश कर दिया। और इस बात को सुनकर तैंगलाई उसे बताता है अपने मास्टर को दोंगजिन को कि यहाँ पे सभी लोग आए हुए हैं, इसका मतलब सभी लोगों की जान खतरे में है, ली वुजिन, क्वैन लियू, रूये, शाओसी। ये बात सुनने के बाद जो दोंगजिन है वो तैंगलाई को कहता है कि अभी के अभी बाहर चलो, लेकिन जैसे ही वो अपने डोर के पास आते हैं जहाँ से बाहर निकलना होता है वहाँ का रास्ता बंद होता है, जिससे भाई दोंगजिन जो है वो तैंगलाई से पूछता है कि ये ज़रूर मुँह यही नहीं किया होगा, जिस पर तैंगलाई सॉरी कहता है कि वो वो फेल हो गया। लेकिन दोंगजिन तो सिर्फ अपनी एक पावर से ही वहाँ का रास्ता ओपन कर देता है, जिसे देखकर तैंगलाई शॉक्ड हो जाता है और दोंगजिन कहता है कि आप चलो बाहर। और हमें दिखाया जाता है कि ये चारों मिलकर सभी लोग जो है वो तैंगलाई को ढूंढ रहे होते हैं, पर वो कहीं पे भी नहीं मिलता। अभी वहाँ पे मुये ही आ जाता है और वो बताता है कि उसने कहा था कि वो एक क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन उसे यहाँ पे रुये ही चाहिए, जिसे सुनकर सभी लोग शॉक हो जाते हैं और एक साथ मुये पे हमला करते हैं। लेकिन मुये जो है वो एक इमॉर्टल है और इस चीज़ का कोई फायदा नहीं होता और बस एक बार में ही सबको गिरा देता है। उसके बाद वो सभी लोगों को उसी जगह पर स्टैचू बना देता है और रुये के अंदर से उसकी पावर या सोल जो भी है वो ले रहा होता है। और ये सब देखकर वूजिन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि रुइयो को वह वैसे ही लाइक करता है और मुये उसे हर्ट कर रहा है, और इसीलिए वो अपनी फायर स्किल्स को यूज़ करता है और मुये पे अटैक करता है, लेकिन मुये तक वो पहुंच ही नहीं पाता, मुये उसे नीचे गिरा देता है। जिसके बाद वो वापस ट्राई करने का कोशिश करता है पर उससे नहीं होता, और तब तक में मुये रुये की सोल जो है पावर सारी ले चुका होता है और रुये को नीचे गिरा देता है, जिसे तभी तैंगलाई आके पावर्स देने लग जाता है। और वहाँ पर बाइली तोंगजिन भी आता है जो उन लोगों को बताता है कि रुये की बॉडी से पावर्स वो इसलिए ले रहा था ताकि वो अपनी छोटी बहन को वापस जिंदा कर सके, क्योंकि रुये सेम उसकी छोटी बहन जैसे दिखती है और उसकी छोटी बहन कोई और नहीं बल्कि बाइली तोंगजिन के सपनों में जो आई लड़की है यू ये वही है जो कि मर चुकी है और मुँह यही उसे वापस जिंदा करना चाहता है। और इनकी काफ़ी सारी बात होने के बाद ये फाइट करने के लिए आते हैं, जहाँ पर दोंगजिन जो है वो शाओसी, वूजिन और क्वेन लियू तीनों की स्क्वाड्स को लेकर बहुत सारी स्क्वाड्स को बनाकर उस पर हमला करते हैं और मुँह जो है वो वहाँ के ट्रीज को लेकर उन पर हमला करते हैं, क्योंकि इनकी जो फाइट है वो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होती है। मैं मैं सीन्स नहीं दिखा सकती क्योंकि जिन एपिसोड्स में मैंने सीन्स दिखाया उस पर कॉपीराइट आ गया और वो ब्लॉक हो गए हैं। और ऐसे ही इनकी फाइट जो है वो काफ़ी देर तक चलती है। यहाँ पे स्टेट परफेक्टी को दिखाया जाता है जिन्हें पता चल चुका होता है कि ये सब हो रहा है, और वहाँ पे एक पर्सन आता है और बताता है कि आसमान में काले बादल छा चुके हैं, वो भी दिन में। इस पे स्टेट परफेक्ट बताते हैं कि उन्होंने स्क्रॉलर बुक चेक किया है और उसके लास्ट पेज पे यही लिखा हुआ है कि डे टाइम में अंधेरा छा जाएगा और ये काफ़ी ज़्यादा बुरा हो सकता है। जिसके बाद वो कुछ कैलकुलेशन करते हैं और बताते हैं कि अब बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है और बाकी सारे डिसिपल्स को बुलाने के लिए कहते हैं। इसके बाद हमें वापस इनकी फाइट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे दोंगजिन जो है वो मुये से काफ़ी ज़्यादा बुरी तरीके से हार रहा होता है और तभी वो शाओसी के पास आता है और उसे वही ओबिवल ब्रॉथ ड्रिंक देता है और उसे बताता है कि अगर वो उस ड्रिंक को पिएगा तो वो ज़्यादा टाइम तक जिंदा रह सकता है। जिसके बाद वो वापस चले जाते हैं मुये से फाइट करने के लिए और तभी वहाँ पे स्टेट परफेक्टी आ जाते हैं जो कि मुये से फाइट करते हैं। और स्टेट परफेक्टी और मुये जो है वो एक दूसरे को आपस में जानते हैं और मुये और स्टेट परफेक्टी कहते हैं कि तुम अभी भी पहले की तरह जवान हो, लेकिन मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मुझे पता है कि तुम क्या करना चाहते हो, पर यह करना बहुत ज़्यादा गलत होगा क्योंकि तुम हेवन और अर्थ को कनेक्ट करते हो और उसे प्रोटेक्ट करते हो। जिसके बाद वो मुये को नींव पे बैठने के लिए कहते हैं, वो भी तीन बार। जिसके बाद मुये तीन बार अपनी नींव पे बैठता है और कुछ कुछ बोलता है, लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी उसे सुधरना नहीं होता और वो वापस से फाइट के लिए चैलेंज करता है। और यहाँ पे इन लोगों के बीच में काफ़ी सारी बातें होती हैं, जहाँ पे स्टेट परफेक्टी जो है वो बाइली की काफ़ी तारीफ करते हैं कि उसकी अनबीटेबल पैसेज पावर जो है वो कमाल की है और साथ में ये भी बताते हैं कि वो यहाँ पे मुये को रोकने के लिए ही आए हैं और बाइली का साथ देंगे। और दिखाया जाता है कि मुये एक तरफ होता है और बाइली दोंगजिन और स्टेट परफेक्टी दोनों एक साथ उससे फाइट कर रहे होते हैं। और यहाँ पर शाओसी और, और वुजिन आपस में बात कर रहे होते हैं फाइट के बारे में, जिसके बाद वुजिन डिसाइड करता है कि वो भी उनके साथ फाइट करेगा, जिसके लिए शाओसी उसे रोकने का ट्राई करता है। लेकिन वुजिन बताता है कि वो अपनी फायर स्किल्स के साथ वुशिन की सिखाई हुई टेक्नोलॉजी को यूज़ करेगा और ऐसा करने के बाद वुजिन की बॉडी से सिर्फ आग निकल रही होती है और वो भी यहाँ पे मुये से फाइट करने आता है और काफ़ी अच्छे से फाइट करता है। और उसकी फाइटिंग देखकर स्टेट परफेक्टी और बाइली दोंगजिन दोनों ही इंप्रेस होती है और और वुजिन का साथ देते हैं। और उन लोगों की फाइट देखकर यहाँ पे इन लोगों का काफ़ी स्ट्रेंज फील हो रहा होता है। जिसके बाद साउसी जो है वो क्वानली से उसका स्क्वाड मांगता है और उनसे फाइट के लिए जाता है, जहाँ पे वो मुये के पास आता है और उसके आइज में से कुछ फायर टाइप निकल रहा होता है। और मुये जो है वो एक सपनों की दुनिया में चला जाता है, जहाँ पे उसका इमॉर्टल साइड और एक ईवल साइड होता है, जहाँ पे इमॉर्टल साइड ईवल साइड को समझाता है और कहता है कि वो उससे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट है कि वह ऐसी हरकतें कर रहा है एक इमॉर्टल होकर, और बताता है कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं ऐसा कभी नहीं करता, ऐसा करने से बहुत सारी लोगों की जान जा रही है। इस चीज़ को मुये भी समझ जाता है और इमॉर्टल मुये गायब हो जाता है। और हमें प्रेजेंट टाइम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे अपनी इतनी सारी पावर्स यूज करने की वजह से जो साउसी है वो नीचे गिर रहा होता है और साथ में वो उस वाइन की जार को भी फेंक देता है और बाइली दोंगजिन जो है वो उसे बचा लेते हैं। और मुये के पास आने के बाद वो अपनी वही लिक्विड टेक्नोलॉजी यूज यूज़ करते हैं, ओविलिप ब्रोथ को मुये भी यूज़ करते हैं ताकि वो अपनी पुरानी मेमोरीज को भूल पाए। और हमें मुये को दिखाया जाता है जहाँ पे वो फिर से अपने सपने में पहुंच गया होता है, जहाँ पे एक पास्ट में वो अपनी छोटी बहन के पास आता है और उसे खाने के लिए एक ब्रेड देता है, लेकिन उसकी छोटी बहन जो है वो उस ब्रेड को खाती नहीं है बल्कि अपने पास संभाल के रख लेती है। इससे मुये पूछता है कि आखिर वो उसे रख क्यों रही है, उसे खा क्यों नहीं लेती, और उसकी छोटी बहन बोलती है कि उसका एक बड़ा भाई है जिसे उसे ये खिलाना है। तो ये बात सुन के मुये काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है क्योंकि उसकी छोटी बहन हमेशा उसके बारे में ही सोचती थी और उससे कहता है कि वो कितने ज़्यादा सिली गर्ल है, अपने बड़े भाई के लिए अपनी वो खुद को आखिर क्यों सेक्रीफाइस कर रही है। और ये बोलते हुए उसकी आंखों से आंसू भी निकल रहे होते हैं।
जिसके बाद छोटी बहन जो है वो उसकी आइज़ को पोसती है और बताती है कि भैया आप पहले से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लग रहे हो, बिल्कुल एक डैटी की तरह। मैं आपको देख के बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मैं हमेशा सिर्फ आपको देख के ही खुश रहूँगी। प्लीज़ मुझे कभी मत छोड़ के जाना और हमेशा मेरे साथ रहना। और ये सब सुन के मुये को काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। दोंगजिन बताता है शाओसी कि उसका जो टाइम है वो बहुत जल्दी खत्म होने वाला है और इसीलिए शाओसी जो है वो सभी लोगों को यहाँ से जाने के लिए बोल देता है और कहता है कि मुझे यहीं पे छोड़ दो। लेकिन सभी लोग उसी के साथ रहना चाहते हैं और कहते हैं कि वो उसे छोड़ के कहीं पर भी नहीं जाएंगे। और तभी वहाँ पर मुये ही आ जाता है और वो कहता है कि तुमने मेरी जान बचाई है, जिस पर शाओसी कहता है कि उसने सिर्फ हेल्प की है। और ये सुनने के बाद मुये उसे वहाँ से ले जाता है। और यहाँ पे हमें स्टेट परफेक्टी को दिखाया जाता है जहाँ पे वो खुद फाइट में नहीं गए थे बल्कि उन्होंने अपने अपने क्लोन को फाइट में भेजा था। लेकिन फाइट करने की वजह से उनकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी है और उनके साथ उनके डिसिपल्स भी थे जिनकी वजह से उन्हें पावर्स मिल रही थी और इसके बाद उनकी भी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है। हमें यहाँ साउसी को दिखाया जाता है जिसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी थी और मुझे उसका इलाज करने के लिए कहता है और बताता है कि तुमने मुझे बचाया था इसलिए मैं तुम्हें बचा रहा हूँ। और साउसी का ट्रीटमेंट करने के बाद वो उसे कहते हैं कि वो अगली बार से अपनी इनर एनर्जी को फिर से फोर्स ना करे, उसे ठीक करने के लिए यन की एनर्जी लगेगी जो कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और उसके बाद उसकी इमॉर्टलिटी खत्म हो जाएगी I think साउसी की। जिसके बाद साउसी उनसे वापस पूछता है कि आखिर वो उसे क्यों बचा रहे हैं और मुँह ये कहता है कि मैं तुम्हारा रिटर्न तुम्हें वापस कर रहा हूँ, मेरे पास लोगों को ठीक करने का टैलेंट है, मैं बस उसे यूज़ कर रहा हूँ। और जिसके बाद ही साउसी वहाँ पे बेहोश हो जाता है और तभी दिखाया जाता है कि बाकी सब लोग भी उस जगह पहुँच चुके होते हैं और वो पूछते हैं कि साउसी कैसा है और मुझे बताता है कि उसने उसका इलाज कर दिया और क्वानली उससे मिलने के लिए जाती है। इसके बाद मुझे रुये को देखता है और उसके पास आकर उसे ली लिए कहता है, जिस पर रुये कहती है कि लिए तो आपकी सिस्टर थी ना, जिस पर मुझे बताता है कि हाँ वो मेरी एक लौती बहन थी, तुम बिल्कुल वैसी ही दिखती हो। एक बार मैं गलती कर चुका हूँ अपनी छोटी बहन को खोकर, वापस वही गलती नहीं करना चाहता और इसीलिए मैं तुम्हें बचाऊंगा और तुम्हारा इलाज भी करूंगा। और ये बोलकर वो रुये को थोड़ी पावर्स दे देते हैं, जिसे देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि साउसी और रुये आखिरकार दोनों का इलाज हो गया। जिसके बाद वहाँ से सभी लोग चले जाते हैं। वहाँ पे तैंग लाई बाइली और मोई मुये ही होते हैं। जिसके बाद मुये बाइली से कहता है कि वो यहाँ पे अकेला रह के काफ़ी ज़्यादा थक चुका है, वो यहाँ पे और नहीं रहना चाहता, तो क्या वो हेवन और अर्थ को संभालने की जिम्मेदारी बाइली को दे सकता है, जिसे बाइली भी एक्सेप्ट कर लेता है। और तभी मुये वहाँ से गायब हो जाता है और तैंगलाई कहता है कि आपने ये एक्सेप्ट क्यों कर लिया, क्या आप वापस सुनियान सिटी नहीं आओगे? जिस पर बाइली कहता है कि सुनियान सिटी में क्वानलू के फादर है थर्ड स्क्वाड्रेटी और सेकंड मास्टर यानी कि ली होंगे, तो मेरी ज़रूरत नहीं है। जिस पर तैंगलाई कहता है कि वो उन्हें भी छोड़ के जा रहा है। बाइली दोंगजिन कहता है कि वो इकलौता उसका मास्टर नहीं है तो वो कहीं पे भी रह सकता है। जिस पर तैंगलाई बाइली से कहता है कि लेजेंडरी हीरो है बाइली सुनियान सिटी के, आखिर वो ऐसे कैसे छोड़ के जा सकते हैं। जिस पर बाइली दोंगजिन कहता है कि मैं तेरह साल से सुनियान सिटी को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ और अब मैं चाहता हूँ कि ये जिम्मेदारी तुम अपने पास रखो। और वो सुनियान सिटी को सेव करने की जिम्मेदारी ताइले तैंगलाई को दे देते हैं और अपनी पोजीशन भी, ताकि वो सुनियान सिटी में रहकर क्वानलियो के फादर ली होंगे और सुनियान सिटी को प्रोटेक्ट कर सके। इस ड्रामे में सभी लोग सुनियान सिटी के पीछे ही पड़े हैं। जिसके बाद तैंगलाई जो है वो यूए के बारे में पूछता है कि आखिर वो कौन थी और बाइली बताता है कि वो मेरी वाइफ थी और मुये की सिस्टर, हम दोनों एक ही मास्टर के डिसिपल्स थे और एक दूसरे से मिले थे। और इससे आगे पूछने के लिए वो मना कर देते हैं, जिसपे तैंगलाई भी मान जाता है और बाइली दोंगजिन वहाँ से चले जाते हैं। जिसके बाद हमें साओ चोंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे उसका सर्वेंट होता है और वो उनसे कहता है कि एनुअल सेरेमोनी कल सुबह है, इसीलिए उन्हें अभी आराम करना चाहिए। जिस पर साओ चोंग कहता है कि क्या तुम्हें लगता है कि यहाँ पर साओ चुई का भी नाम होगा? जिस पर सर्वेंट कहता है कि उसे नहीं पता। और साओ चोंग बताता है कि उसके फादर जो है वो साओ चुई से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उसके जाने के बाद वो हमेशा अकेले ही रहते हैं। उसका नाम भी रजिस्टर हो सकता है अगर वो यहाँ पे वापस आ जाता तो, जबकि वो यहाँ पे नहीं है तो शायद उसका नाम रजिस्टर्ड नहीं होगा। जिसके बाद हमें साओ ची को दिखाया जाता है जो कि तैयार वैयार होकर कहीं जा रहा होता है और अपने सर्वेंट से पूछता है कि क्या उसे साओ चुई की कोई भी खबर मिली, जिस पर सर्वेंट मना करता है और वो कुछ स्क्रोल की फिक्र कर रहा होता है और सर्वेंट बताता है कि स्क्रोल जो है वो मैटर नहीं करता क्योंकि हिज मैजेस्टी किसी भी अंधे इंसान को मैजेस्टी नहीं बनाएंगे और साओ चुई यहाँ पे नहीं है, तो सिर्फ एक लौते आप बचे हो जो कि यहाँ का मैजेस्टी बन सकता है। और वो भी सर्वेंट की बातों में आकर खुश होने लग जाता है कि वो इकलौता इंसान है जो यहाँ का मैजेस्टी बनेगा कल। जिसके बाद हमें शाओसी को दिखाया जाता है बोट पर जहाँ पे मूचैंग जो है वो इन्हें वापस लेके जा रहा होता है और उससे पूछता है शाओसी से कि अब वो जब वापस जा रहा है तो क्या वो पूरी तरह रिकवर हो चुका है। लेकिन शाओसी इसका जवाब ना देकर ये कहता है कि इतनी तेज़ हवा चल रही है उसके बाद भी तुमने फ़ैन क्यों ले रखा है। और मुझे इसका जवाब देता है जैसे जो लोग स्क्वाड चलाते हैं उनके लिए स्क्वाड इंपॉर्टेंट होती है, वैसे ही मेरे लिए अपना मेरा फ़ैन इंपॉर्टेंट है। इसके बाद वहाँ पे बाकी सभी लोग आ जाते हैं जो कि मेडिकल नॉलेज के बारे में बात करने लग जाते हैं और मुचैंग बताता है कि वो मेडिकल फैमिली से है और वो नेक्स्ट मेडिकल हेड बनेगा अपनी फैमिली का और उसका एक ब्रदर भी है जिसका उसे केयर करना है। और साथ में वो अपनी स्टोरी सुनाने लग जाता है कि वो पहले क्वानजैंग में रहा करता था लेकिन वहाँ से वो क्यों निकल गया और दुनिया में किसी भी इंसान की लाइफ जो है वो ईजी नहीं होती, लेकिन वहाँ से निकलने के बाद मुझे तुम्हारे जैसे अच्छे दोस्त मिले जो कि यंग है। और वो यंगस्टर्स के ऊपर एक पोएम टाइप की सुनाने लग जाता है जो सभी लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और वो पोएम फिर से यंग पहले की तरह वुजिन को बिल्कुल भी समझ में नहीं आई और बाकी सब लोग उसी के बारे में बात करने लग जाते हैं। जिसके बाद वुजिन क्वानलियू से पूछता है कि आखिर तुम सब क्या बात कर रहे हो, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा और मुझे क्यों पॉइंट ऑफ कर रहे हो। जिस पर क्वानलियू कहती है क्योंकि तुम यंग हो ना, और ये बोलकर हंसते हुए वहाँ से चली जाती है और उसकी इस हरकत को वुजिन सोचता ही रह जाता है। जिसके बाद वुजिन साउसी के पास आता है और उससे कहता है कि उसे एक क्वेश्चन पूछना है और यहीं पे हो जाता है हमारा आज का एक्सप्लेनेशन खत्म।